से लोन हम ले सकते हैं, तो कहाँ से कौन से सोर्स से हम पैसे को इकट्ठा करेंगे, ये देखना भी जो है इसका काम होता है, किस तरह से हम बिजनेस में पैसे को बनाए रखें। और एक ऑब्जेक्टिव जो होता है इसका कि पैसे में जो है पैसे का फ्लो बिजनेस में चलता रहे, किसी तरह से पैकेज पैसे की रुकावट बिजनेस में ना आए, जो चाहे वो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट हो चाहे वो लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट हो। Now we will discuss the role of financial management. तो financial management का क्या रोल होता है बिजनेस में, ये हम डिस्कस करेंगे, यानी कि उसका इंपॉर्टेंस क्या होता है। तो financial management helps in estimating the long term, short term capital requirement of business. तो जो financial management होती है बिजनेस की short term, long term capital requirement को पूरा करती है। अगर financial management नहीं होगी तो बिजनेस का जो एस्टिमेट लगाया जाता है किस कितना पैसा बिजनेस को चाहिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है जैसे कि उसमें लंबे समय के लिए जो पैसा लगाना है या शॉर्ट टर्म के लिए जो पैसा लगाना है, वो ज़रूरतों का पता लगाया जाता है कि इस साल के हमारे जो है जो भी हमारे जो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या ज़रूरी ज़रूरतें हैं, उनको ध्यान में रखना, पहचानना और उसके हिसाब से पैसे की व्यवस्था करना, ये इसका financial management का काम है। Then determination of fixed assets requirement, यानी कि इसको हम कैपिटल बजटिंग भी कहते हैं, एंड करंट एसेट्स प्रोपोर्शन। तो बिजनेस के लिए जो पैसा चाहिए होता है, टोटल अमाउंट जो हमने इन्वेस्ट करना है, कितना पैसा हमने फिक्स्ड एसेट्स के में इन्वेस्ट करना है, यानी कि कैपिटल बजटिंग में कितना पैसा चाहिए, तो जो लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट होती है कैपिटल की वो, और शॉर्ट टर्म यानी current assets that is working capital के लिए हमें कितना पैसा चाहिए, तो जो भी daily day to day activities के लिए हमें खर्चे करने होते हैं उसके लिए, और जो एक साल से कम समय के लिए जो है इन्वेस्टमेंट हमें करना होता है करंट एसेट्स में, उसके लिए कितने पैसे की हमें ज़रूरत होगी, ये भी हम जो है इसमें डिसाइड करते हैं। Then it helps in determining the various items of profit and loss account. तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर जो भी डिफरेंट हमारे आइटम्स होते हैं, कई प्रकार के खर्चे होते हैं, जैसे हम ट्रेडिंग अकाउंट में देखते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं, रॉ मटेरियल परचेज करना है, या हमारे जो रेंट्स हैं, वेजेस हैं, या और किसी तरह के डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं। इसी तरह से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो हमारे खर्चे होते हैं, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस हैं, ऑफिस एक्सपेंसेस हैं, या और हमारे जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं डिफरेंट टाइप के, वो सारे हमारे जो प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड होते हैं, उनके लिए जो पैसे की ज़रूरत होती है, डे टू डे रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो बिजनेस को चलाने के लिए finance की, वो भी हम जो है financial management ही उनको पूरा करती है सही तरीके से, ताकि बिजनेस जो है बिना किसी बाधा के चलता रहे, उसकी चाहे लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स हों चाहे उसकी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स हों, पैसे की उसे कमी ना रहे और किसी प्रकार का भी जो है प्रॉब्लम बिजनेस में ना आए और हम उसको आराम से चला सकें। देन फाइनेंशियल डिसीजंस, तो एक मैनेजर जो होता है उसे किस प्रकार के डिसीजंस लेने पड़ते हैं बिजनेस को चलाने के लिए, तो तीन मेजर डिसीजन जो है हर फाइनेंशियल मैनेजर लेता है। तो first decision is financing decision, then investment decisions and dividend decisions. इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे।
तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं फाइनेंसिंग डिसीजन को। तो फाइनेंसिंग डिसीजन में जो, इसको हिंदी में वित्तीय निर्णय भी कहा जाता है। तो in financing decision manager take decisions about the various requirements of the business and how finance will be arrange from different sources of finance. तो फाइनेंसिंग डिसीजन में मैनेजर ये डिसीजन लेता है कि जो भी डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स है बिजनेस की, चाहे वो लॉन्ग टर्म के लिए हैं, चाहे वो शॉर्ट टर्म के लिए हैं, चाहे वो मीडियम टर्म रिक्वायरमेंट्स हैं पैसे के लिए, तो उनको आ, कैसे हम इकट्ठा कर सकते हैं। तो पहले उसका एस्टिमेट लगाना और फिर उसको डिफरेंट सोर्सेज ऑफ finance, जैसे कि शेयर्स है, इक्विटी शेयर्स है या प्रेफरेंस शेयर्स है या बैंक से लोन लेना है या लीज फाइनेंसिंग से हमें पैसे की व्यवस्था करनी है या किसी भी सोर्स से जो भी हम करना चाहते हैं, चाहे वो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है या लॉन्ग टर्म, उसको हम किस तरह से पूरा कर सकते हैं। तो खासकर हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो ये डिसीज़न जो है मैनेजर लेता है कि कहाँ से पैसे का अरेंजमेंट किया जाए, किस सोर्स का हम इस्तेमाल करें। तो ये जो डिसीज़न मैनेजर लेता है कि कौन से सोर्स का हम यूज़ करेंगे, तो इसको प्रभावित करने वाले भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। यानी कि जब वो ये डिसीज़न लेता है तो वो कुछ बातों को ध्यान में रखकर ही डिसीज़न लेता है। तो जो डिफरेंट फैक्टर्स हैं that affects the financing decisions, they are cost of various source of finance is compared and capital with least cost is selected. तो कॉस्ट एक ऐसा फैक्टर होता है जो सोर्स ऑफ finance को प्रभावित करता है कि कौन से सोर्स से हमें पैसा इकट्ठा करना है। तो जो डिफरेंट सोर, जो सोर्सेज होते हैं, जैसे कि इक्विटी है या प्रेफरेंस शेयर इशू करते हैं हम, या हम डिबेंचर इशू करके या बैंक लोन से या किसी और सोर्स से या रिटेन्ड अर्निंग्स जो हमारे पास होती हैं, तो सबका कॉस्ट कंपेयर किया जाता है। तो उसमें से जो भी कॉस्ट मतलब होता है किसी भी finance को प्राप्त करने में जो हम उस पर खर्चा करते हैं, जैसे कि डिबेंचर्स अगर हम इशू करते हैं या बैंक लोन लेते हैं, उस पर दिया जाने वाला इंटरेस्ट जो हम पे करते हैं, that is cost of that capital. इसी तरह से शेयर्स इशू करते हैं, चाहे हम इक्विटी करते हैं या प्रेफरेंस करते हैं, तो उस पर जो डिविडेंड पे किया जाता है वो एक्सपेंस होता है, एक तरह से कॉस्ट होता है, या शेयर इशू एक्सपेंसेस होते हैं। तो टोटल जो कॉस्ट होता है किसी भी फाइनेंशियल एसेट को प्राप्त करने में जो कॉस्ट लगता है, खर्चा होता है हमारा, उनको हम कंपेयर करते हैं और जो सबसे सस्ता हमें लगता है, सूटेबल लगता है, उसको हम चूज़ करते हैं। Then second factor है that is risk. तो risk is also one of the factor while choosing the source of finance. तो debt capital is more risky than equity. तो जो uh, दो दो तरह के कैपिटल जो होते हैं बिजनेस में इन्वेस्ट होते हैं, that is debt capital then equity. Equity जो होता है that is owner capital, हमारा खुद का पैसा होता है, and debt capital is बोरोड कैपिटल यानी कि लोन की लोन का पैसा होता है। तो जब हम अपना पैसा यूज़ करते हैं तो उसमें बहुत रिस्क नहीं होता है, क्योंकि जैसे मान लीजिए हमने इक्विटी के माध्यम से शेयर्स इशू करके पैसा इकट्ठा किया है तो इक्विटी जो होता है ये एक, एक तरह से long term source of finance है, जो कि कंपनी के लाइफ टाइम में इनका रिडेम्पशन नहीं होता है, यानी कि जब तक कंपनी रहती है तब तक इक्विटी शेयर्स का पैसा उसमें इन्वेस्टेड रहता है, तो ये लौटाना नहीं पड़ता कंपनी को इमीडिएटली या कुछ टाइम के बाद। साथ ही साथ इस पर दिया जाने वाला जो डिविडेंड होता है वो भी फिक्स नहीं होता है, वो भी श्योर ज़रूरी नहीं है कि आप पे करें, जब आपको लॉस है तो आप नहीं करेंगे, कम प्रॉफिट होता है तो हम कम डिविडेंड देते हैं, तो ज़्यादा होता है तो ज़्यादा भी दे सकते हैं वैसे। तो इस तरह से ये रिस्की कम होती है। दूसरी तरफ अगर हमारे पास रिटेन्ड अर्निंग्स है वो भी रिस्क रिस्क फ्री होता है, क्योंकि वो हमारा अपना पैसा है, उसको हम कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे हम उसको शेयर्स खरीद उसमें फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्ट करें, चाहे हम वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को करें, किसी भी तरह से हम पैसे को यूज़ कर सकते हैं, उसका कोई भी कॉस्ट नहीं है, उस पर कोई भी रिस्क नहीं होता, क्योंकि ना हमें वो किसी को लौटाना होता है। दूसरी तरफ जो डेट कैपिटल होती है वो रिस्की होती है, क्योंकि अगर हमें प्रॉफिट्स अगर कम होते हैं बाई चांस या लॉस होता है तो भी हमें इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा और प्रिंसिपल जो है अमाउंट वो भी टाइम पर लौटाना होगा, यानी कि लोन हमें समय पर वापस भी करना होगा। तो इसमें हमें ज़्यादा रिस्क हो सकता है, अगर हमारी प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा नहीं है तो हम किस तरह से हमारे पास सफिशिएंट पैसा नहीं हो पाएगा, तो ये हमें खतरा हमारे को इससे हो सकता है। तो थर्ड फैक्टर इज़ कंट्रोल. तो control consideration also affects the financing decision. जो controlling होती है, अगर कंपनी की जो पॉलिसी है वो ये चाहती है कि हमें जो है controlling हम अपने हाथ में ही रखें, और क्योंकि जो इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं, जितने शेयर होल्डर्स इंक्रीज होते जाएँगे उतनी ही controlling जो है उनके हाथ में चली जाती है, क्योंकि उनका भी वो इंटरफेयर कर सकते हैं इंटरनल अफेयर्स में, और वो पूछ भी सकते हैं कंपनी से कि वो किस तरह से क्या काम कर रही हैं। तो अगर कंपनी controlling अपने हाथ में रखना चाहती है तो वो डेट कैपिटल का ज़्यादा यूज़ करेगी, यानी कि बोरोड कैपिटल का यूज़ ज़्यादा करेगी, क्योंकि जो जो डेट कैपिटल हम जहाँ से लेते हैं जैसे कि डिबेंचर्स या बैंक लोन्स, तो उनको कोई अधिकार नहीं है कंपनी के इंटरनल अफेयर्स में, उनको फिक्स रेट का जो डिविडेंड है या इंटरेस्ट है या जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो टाइम पर पे कर दिया जाएगा, तो they can not enter in the internal affairs of the business. तो अगर कंपनी controlling अपने हाथ में रखना चाहती है तो वो डेट कैपिटल यूज़ करेगी, और अगर उसको कोई परेशानी नहीं है इंटरफेरेंस से तो वो controlling शेयर होल्डर्स के पास भी रह सकती है, थोड़ी उनके पास भी रह सकती है, तो इस तरह से वो इक्विटी का यूज़ ज़्यादा करेगी। The next factor is fixed operating cost. So fixed operating cost also affects the choice of financial resources. That is, fixed operating cost क्या होते हैं? फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट जो होते हैं ऐसे कॉस्ट होते हैं जो बिजनेस में होते ही हैं और एक फिक्स रेट से होते हैं, उसका प्रोडक्शन के इंक्रीज या डिक्रीज से कोई इफेक्ट नहीं होता है। जैसे कि रेंट, तो रेंट जो है, जैसे मान लीजिए आपने किराए की फैक्ट्री है आपकी, आपको उसका किराया आपको देना ही पड़ेगा, चाहे आपकी फैक्ट्री में प्रोडक्शन हो रहा हो या ना हो रहा हो, कम हो रहा हो या ज़्यादा हो रहा हो, एक फिक्स रेंट आपको पे करना ही होगा।
इसी तरह से आपका जो डेप्रिसिएशन है that is also fixed cost तो चाहे आपकी मशीनरी यूज़ हो ना हो, उस पर डेप्रिसिएशन लगेगा। मशीनरी ही नहीं, कोई भी फिक्स्ड एसेट्स होती हैं, वो डेप्रिशिएट होती हैं टाइम के साथ साथ आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते। तो इस तरह के जो कॉस्ट हैं, वो आपके होंगे ही और उसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। तो जो फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट यदि कंपनी के ज़्यादा हैं तो उसका जो ज़्यादातर प्रॉफिट का हिस्सा है, वो उस फिक्स्ड कॉस्ट को पे करने में चला जाएगा। इससे उसके पास कम प्रॉफिट बचेगा, जिससे कि वो अगर डेट कैपिटल का यूज़ कर रहा है तो उसके पास इतना पैसा नहीं हो पाएगा कि वो इंटरेस्ट भी पे कर दे और आ, उसके प्रिंसिपल अमाउंट भी वापस कर दे। तो ऐसे में जिस कंपनी के फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट ज़्यादा होंगे वो डेट कैपिटल का या ऑनर कैपिटल का यूज़ ज़्यादा करेगी। सॉरी इक्विटी का ज़्यादा यूज़ होगा या ऑनर कैपिटल का ज़्यादा यूज़ करेगी डेट कैपिटल को वो कम यूज़ करेगी। और दूसरी तरफ़ जिस कंपनी के फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट ज़्यादा नहीं होंगे वो आसानी से अपने प्रॉफिट्स का जो है कम ही कम ही हिस्सा उनका ऑपरेटिंग कॉस्ट में खर्च होगा और वो ज़्यादा प्रॉफिट बचा पाएँगे और जिससे कि वो अगर डेट कैपिटल भी यूज़ करते हैं तो आराम से वो उसका इंटरेस्ट और जो उसका प्रिंसिपल अमाउंट है वो पे कर पाएँगे तो उन्हें कोई टेंशन नहीं होगी कि हमारे पास पैसा कहाँ से आएगा। Then next is capital market situation. It also affects the choice of uh, choice of source of finance. It is easy to raise capital through equity in bullish market, whereas in bearish market, state or uh, state cap, debt capital is more beneficial. तो जो मार्केट सिचुएशन होती है तो जब मार्केट को बुलिश कहा जाता है, यानी कि मार्केट जब बहुत ऊपर जा रही होती है, उसमें अच्छी ट्रेडिंग हो रही होती है तो ऐसे में हम आसानी से इक्विटी को इशू कर सकते हैं और शेयर होल्डर्स उसे या जो इन्वेस्टर्स हैं उसे इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं और आराम से उसको ख़रीदते हैं। और जो बेरिश मार्केट होती है, ऐसे में लोग मार्केट से में से दूर रहते हैं और उससे में इन्वेस्ट करना जो है वो पसंद नहीं करते उस समय में। तो ऐसे में हम डेट कैपिटल का यूज़ ज़्यादा करेंगे, जिससे कि हमें आसानी से जो है अमाउंट मिल पाए। इसी तरह से कैश फ्लो पोजीशन जो होती है बिज़नेस की, it also affects the choice of source of finance. तो कैश फ्लो पोजीशन जो होती है, यानी कि जिस कैश का जो इनफ्लो होता है बिज़नेस में, किस स्पीड से कैश आता है और आउटफ्लो होता है जो कैश की स्पीड से बाहर जाता है। तो जिस बिज़नेस में कैश आसानी से आता है और जल्दी जल्दी आ जाता है, तो ऐसे में उन्हें जो है अच्छा खासा पैसा उनके पास होता है और वो आसानी से डेट कैपिटल का यूज़ कर पाते हैं और वो समय पर अपना ब्याज और जो उसकी प्रिंसिपल अमाउंट है वो पे कर सकते हैं। तो इसीलिए वो डेट कैपिटल यूज़ कर सकते हैं। अगर कंपनी की कैश फ्लो पोजीशन अच्छी नहीं है तो वो डेट कैपिटल का यूज़ कम करेंगे और इक्विटी का ज़्यादा, क्योंकि वो रिस्क नहीं लेना चाहेंगे कि कैश हमारे पास अवेलेबल नहीं है, शॉर्टेज हो जाए कैश की और वो समय पर हो सकता है ब्याज ना दे पाएँ या प्रिंसिपल अमाउंट पे ना कर पाएँ। तो ऐसे में इक्विटी शेयर जो है उनके लिए एक बेहतर इक्विटी जो कैपिटल है वो एक बेहतर सोर्स होगा finance का, जिसका कि उसे कोई बिना टेंशन के यूज़ कर सकती है। और अगर फाइनेंशियल कंडीशन उसकी अच्छी नहीं है, कैश फ्लो पोजीशन अच्छी नहीं है, तो वो उसमें किसी प्रकार की उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से वो कैश जो है बिना किसी टेंशन के यूज़ कर पाएँगे।
तो ये था फाइनेंसिंग डिसीजन जो एक मैनेजर ध्यान रखता है जब वो आ, आ, इस फैक्टर्स को दिमाग में रखते हुए डिसीजन लेता है कि किस तरह से पैसा इकट्ठा किया जाए। Now we will discuss the investment decisions. तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो है इसको हिंदी में कहते हैं निवेश संबंधी निर्णय। So investment decision, manager takes the decision regarding investing the money procured from various sources in fixed assets and current assets. तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन यानी निवेश संबंधी निर्णय में जो मैनेजर है, जो इन्वेस्ट, जो डिसीजन लेगा वो ये लेगा कि हम किस तरह से जो डिफरेंट सोर्सेज से हमने पैसा इकट्ठा किया है उसे निवेश किया जाए, बिजनेस में इन्वेस्ट किया जाए। तो इन्वेस्टमेंट जो है बेसिकली दो तरीके से होती है, एक तो होती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट और एक होती है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट जो होती है इसको हम कैपिटल बजटिंग भी कहते हैं, यानी कि जो डिफरेंट सोर्सेज से हमने पैसा इकट्ठा किया है उसको किस तरह से हम फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्ट करें। तो फिक्स्ड एसेट्स में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है, इसको यानी कि पैसा जो है इसमें हमेशा के लिए ब्लॉक हो जाता है। जो भी हम प्लांट, मशीनरी, लैंड, बिल्डिंग जो भी उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं ये लाइफ टाइम के लिए हो जाती है बिजनेस के, यानी कि जब तक बिजनेस रहेगा तब तक हमें इसमें पैसा इन्वेस्टेड ही रहने देना होगा, इसको हम निकाल नहीं सकते बिजनेस से। तो जब तक बिजनेस चलेगा ये इन्वेस्टेड रहेगा। दूसरा होता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट जिसको हम वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी कह सकते हैं, रिक्वायरमेंट। तो बिजनेस को डे टू डे एक्टिविटीज़ में चलाने के लिए जो खर्चे हमें करने पड़ते हैं, चाहे वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट एक्सपेंसेस हो जिसमें परचेजेज होते हैं आपके, या डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं, वेजेस देते हैं हम, या हम ऑक्ट्रॉय देते हैं, या डिफरेंट टाइप के टैक्सेस देते हैं। इसी तरह से जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम एक्सपेंसेस देखते हैं, जैसे कि सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस हैं, ऑफिस एक्सपेंसेस हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं, या और खर्चे जो होते हैं हमारे, इंटरेस्ट पे करना है, सैलरी देनी है, वेजेस देना है, जो भी तमाम खर्चे होते हैं वो सारे हमें पूरे करने होते हैं बिजनेस को चलाने के लिए। रोज़मर्रा के खर्चे वो हम वर्किंग कैपिटल में निवेश करते हैं। तो अब यहाँ पर ये डिसीज़न लिया जाता है कि कितना पैसा हमने फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्ट करना है और कितना पैसा हमने वर्किंग कैपिटल के लिए इन्वेस्ट करना है। तो फिक्स्ड कैपिटल में इन्वेस्ट करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं, ऐसे ही वर्किंग कैपिटल में इन्वेस्ट करने के लिए भी बहुत सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे mainly factors affecting the investment decisions. तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो होते हैं कि कितना पैसा हमें निवेश करना चाहिए बिजनेस में और कैसे करना चाहिए, ये डिसाइड करते हैं हम कुछ बातों से, जैसे कि रेट ऑफ रिटर्न। तो रेट ऑफ रिटर्न जो होता है it of project affects the investment decisions. तो रेट ऑफ रिटर्न जो फैक्टर है, यानी कि रेट रेट ऑफ रिटर्न यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट।
ये हमारा जो है किस तरह से हमें आ, पैसा जो है जो हमने निवेश किया है उस पर हमें प्रतिफल के बदले में रिटर्न में क्या मिल रहा है ये देखना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं इन्वेस्टमेंट के तो हम सबको कंपेयर करते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन सा ज़्यादा प्रॉफिटेबल हमें रहेगा किसमें हमें ज़्यादा रिटर्न्स मिलने की संभावना है। तो हम उस चॉइस को या उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेंगे जो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, जिसमें हमें ज़्यादा रिटर्न्स मिल पाएंगे। इसी तरह से cash flow of the project also affects the investing decision. तो जो कैश फ्लो पोजीशन होगी प्रोजेक्ट की, किस तरह से उसमें कैश का इनफ्लो होगा और आउटफ्लो होगा, उसको भी हम देखते हैं जब हम इन्वेस्टमेंट करने का डिसीजन लेते हैं कि कौन सा प्रोजेक्ट है जो उसको किस तरह से वो एग्जीक्यूट होगा और किस तरह से उसमें कैश का जो फ्लो होगा, तो जिसमें ज़्यादा आराम से और जल्दी हमें कैश का रिजल्ट्स मिले, कैश मिल पाए, उस प्रोजेक्ट्स को हम जो है उसमें इन्वेस्ट करने पसंद करते हैं। इसी तरीके से investment criteria involve in the investment in fixed assets. तो जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं फिक्स्ड एसेट्स के अंदर तो उसका क्या क्राइटेरिया होगा, कितना पैसा हमें फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्ट करना है और किस तरह से करना है, उसका क्या, किस तरह की हमारी रिक्वायरमेंट है बिजनेस की, हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं या हमारा बिजनेस बड़ा है या छोटा है, किस प्रकार का है, नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, तो बहुत सारे बातों को ध्यान में रखकर हम इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो फिक्स्ड एसेट्स में निवेश करते समय हमें इसका ध्यान रखना होता है। इसी तरह से working capital requirement also affects the investment, that is short term decision ये होता है। वर्किंग कैपिटल में कितना पैसा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वर्किंग कैपिटल में हम डे टू डे रिक्वायरमेंट्स जो होती हैं हमारी उससे रिलेटेड इन्वेस्टमेंट करते हैं कि रोज़मर्रा कितना पैसा हमने फिक्स्ड एसेट्स के लिए लगा दिया और कितना पैसा हमें बिजनेस को चलाने के लिए चाहिए। तो ये भी सेम फैक्टर से इफेक्टेड होता है कि कितना बड़ा हमारा बिजनेस है, जितना ज़्यादा बड़ा बिजनेस होगा उतनी ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए, और अगर हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो ज़्यादा वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी। और इस तरह से तमाम फैक्टर्स को हम ध्यान में रखते हैं और उस हिसाब से हम वर्किंग कैपिटल को लगाते हैं। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में लेने के बाद जब वो मैनेजर डिसाइड कर लेता है कि कितना हमने कहाँ कहाँ से पैसा इकट्ठा किया फाइनेंसिंग डिसीजन में, और इन्वेस्टिंग डिसीजन में वो डिसाइड कर लेता है कि किस तरह से मुझे पैसा निवेश करना है, और निवेश के बाद जब बिजनेस चलाया जाता है और साल के एंड में आपको प्रॉफिट्स होते हैं, तब हम जो है मैनेजर जो है थर्ड मेन डिसीजन लेता है, दैट इज़ डिविडेंड डिसीजन. इसको हिंदी में लाभांश संबंधी निर्णय कहा जाता है। और डिविडेंड डिसीजन में जो है आ, ये डिसीजन लेता है मैनेजर कि how much profit should be distributed as dividend and how much profit should be retained for meeting its future financial needs. तो भविष्य के लिए कितना पैसा बचा के रखना है, आ, कितना पैसा रिटेन करना है मुझे और कितना पैसा हम डिविडेंड के रूप में दे सकते हैं, क्योंकि आ, ये जो रेशो है इसको डिसाइड करना ही डिविडेंड डिसीजन कहलाता है।
तो जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, ये टोटल प्रॉफिट है और इसके अंदर जो है टोटल प्रॉफिट का मैनेजर डिसाइड करता है कि कितना हिस्सा मुझे रिटेन्ड अर्निंग्स के रूप में रखना है और कितना हिस्सा मुझे डिविडेंड के रूप में जो है अपने शेयर होल्डर्स को देना है। अब जो कितना हिस्सा हमें डिविडेंड के रूप में देना है और कितना हमें रिटेन करना है अपने फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स के लिए, ये फैसला कैसे किया जाए? तो जो टोटल प्रॉफिट होता है मैनेजर को या बिजनेस को, उसको अब हमने बांटना है कि डिविडेंड कितना दिया जाना है और उसी में से हमने कितना बचा के रखना है। तो फैक्टर्स जो है, कौन सी ऐसी बातें होंगी जो एक मैनेजर अपने दिमाग में रखता है जब वो डिविडेंड डिसीजन लेता है कि कितना पैसा डिविडेंड के रूप में दिया जाना चाहिए और कितना बचाना है। So factors affecting the dividend decisions are, if a company have more growth opportunities then it, uh, it will hold major part of profit and declare less dividend. तो अगर कंपनी के पास भविष्य में आगे बढ़ने के बहुत सारे मौके हैं, वो अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहती है या वो आगे ग्रोथ है, एक्सपेंशन है, डाइवर्सिफिकेशन करना चाहती है, तो उसके पास बहुत सारे अवसर हैं बिजनेस को बढ़ाने के, तो उसके लिए उसे पैसे की ज़्यादा ज़रूरत होगी और वो कोशिश करेगी कि वो प्रॉफिट का ज़्यादा हिस्सा बचा कर रखे, रिटेन करे और डिविडेंड जो है फिर कम देगी। तो इनका इन्वर्स रिलेशनशिप है, तो ज़्यादा रिटेन किया जाएगा अगर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो लेस डिविडेंड दिया जाएगा, अगर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है तो ज़्यादा डिविडेंड भी दिया जाएगा, क्योंकि उसे ज़्यादा पैसे रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसके पास कोई भी फ्यूचर प्लान्स नहीं है बिजनेस को बढ़ाने के, तो वो ज़्यादा डिविडेंड भी डिक्लेयर करेगी। Then cash flow position of company is good, then it need not to retain more profit and will declare more dividend. अगर कंपनी की कैश फ्लो पोजीशन अच्छी है तो वो ज़्यादा डिविडेंड दे सकती है, क्योंकि उसके पास सफिशिएंट प्रॉफिट्स हैं और वो आराम से अपने जो कैश है उसके पास आता रहता है आसानी से, और वो आसानी से अपना जो डिविडेंड है वो डिक्लेयर कर सकती है, क्योंकि उसे पैसे की कोई परेशानी नहीं है। जब भी उसके पास पैसा स्पीड से आ रहा है उसी स्पीड से वो उसे खर्च कर सकती है। तो अगर कैश फ्लो पोजीशन अच्छी नहीं है बिजनेस की, उसे बहुत सारा पैसा की रिक्वायरमेंट जो है वो अपने प्रॉफिट्स को बचा के रखने पड़ती है और उस प्रॉफिट में से ही वो अपने खर्चे लगभग करते हैं, क्योंकि उनकी कैश फ्लो पोजीशन अच्छी नहीं है, तो ऐसे में वो ज़्यादा प्रॉफिट जो है बचा के रखेगी, रिटेन करेगी और कम डिविडेंड डिक्लेयर करेगी। दूसरी तरफ अगर उसकी कैश फ्लो पोजीशन अच्छी होगी तो वो ज़्यादा डिविडेंड जो डिक्लेयर कर सकती है, क्योंकि उसे ज़्यादा प्रॉफिट सेव करने की आवश्यकता नहीं है। उसे जब भी पैसे की ज़रूरत होती है उसके पास पैसा आता रहता है और जाता रहता है, तो आसानी से उसे इन्वेस्ट करके वो खर्च कर सकती है।
Then if a company earns huge profits then it can declare more dividend. तो जो कंपनीज को ज़्यादा प्रॉफिट होता है, अच्छा खासा पैसा वो कमाते हैं, तो वो ज़्यादा डिविडेंड भी दे सकती हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा उतना ज़्यादा डिविडेंड वो आसानी से दे सकती हैं। तो डिविडेंड का, प्रॉफिट का और डिविडेंड का सीधा रिलेशन है। अगर आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है तो आपके पास अगर ज़्यादा प्रॉफिट भी है तो भी आप ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर कर सकते हो। तो इस तरह से जो डिविडेंड डिसीजंस हैं वो लिए जाते हैं। इसके अलावा जो कंपनी जो है, if it adopts the stable dividend policy then it will declare regular and fixed dividend. तो अगर कंपनी के पास जो रेगुलर डिविडेंड वो देना चाहती है, स्टेबल डिविडेंड देना चाहती है कि उसके जो शेयर होल्डर्स हैं उनको एक रेगुलर डिविडेंड दिया जाए और फिक्स रेट पर दिया जाए, तो वो ज़्यादा डिविडेंड देगी या एक रेगुलर रेट पर डिविडेंड देगी और कम पार्ट जो है वो प्रॉफिट का रिटेन करेगी। Then if a company have easy access to the capital market, then it need not to hold more profits to meet its capital requirement and hence can declare more dividend. तो अगर एक कंपनी जो है जिसको आसानी से कैपिटल मार्केट से जब उसे पैसे की ज़रूरत होती है, वो आसानी से पैसे को, शेयर्स को इशू करके या सिक्योरिटीज़ को इशू करके जो है अपनी कैपिटल रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकती है, तो ऐसे में जो है उसे ज़्यादा प्रॉफिट रिटेन करने की ज़रूरत नहीं है, बिना बात से वो अपने नेसेसरली होल्ड नहीं करेगी प्रॉफिट्स को और वो ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर कर पाएगी। दूसरी तरफ अगर कंपनी की जो रेपुटेशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है या छोटी कंपनी है जिसको कैपिटल मार्केट से पैसे मिलने में बहुत दिक्कत होती है, उसके शेयर आसानी से इशू नहीं हो पाते हैं या बिक नहीं पाते हैं, तो ऐसे में उनको जो है प्रॉफिट्स पर निर्भर रहना पड़ता है और वो कोशिश ये करते हैं कि अपने प्रॉफिट्स का ज़्यादातर हिस्सा वो बचा के रखें अपने फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स के लिए। और ऐसे में अगर वो ज़्यादा प्रॉफिट रिटेन करते हैं भविष्य के लिए तो फिर वो डिविडेंड कम डिक्लेयर करेंगे। तो इस तरह से जो कैपिटल मार्केट सिचुएशन होगी वो भी हमारे जो कंपनी है उसके इस डिसीज़न को प्रभावित करती है कि कितना डिविडेंड हम दें और कितना पैसा हम प्रॉफिट का बचा के रखें फ्यूचर के लिए। Then if tax rate on dividend is higher then it would be better to declare less dividend and vice versa. तो अगर टैक्स रेट जो होता है, क्योंकि डिविडेंड जो होता है दैट इज़ टैक्सेबल, तो अगर डिविडेंड जो होता है उस पर टैक्स ज़्यादा है, टैक्स का रेट गवर्नमेंट ने ज़्यादा लगा रखा है, टैक्सेबल टैक्सिंग टैक्सेबल इनकम जो ज़्यादा है, तो उसका टैक्स रेट की वजह से अगर ज़्यादा टैक्स होगा तो कंपनी जो है कम डिविडेंड डिक्लेयर करेगी, क्योंकि उसको ज़्यादा टैक्स भरना पड़ेगा इसकी वजह से अपने प्रॉफिट्स पर। तो अगर जो है टैक्स रेट कम होगा तो कंपनी को जो है आसानी से टैक्स पे करने के बाद भी वो ज़्यादा डिविडेंड जो है अपने शेयर होल्डर्स को पे कर पाएगी। तो टैक्स रेट जो है वो भी हमारे डिविडेंड डिसीजंस को प्रभावित करता है। इसी तरह से कंट्रेक्चुअल कंस्ट्रेंट जो होते हैं, it also affects the dividend policy of the business. तो कंट्रेक्चुअल कंस्ट्रेंट्स क्या होते हैं? तो जैसे कि हम मान लीजिए किसी से, मान लीजिए बैंक से हमने लोन लिया है, तो एक तरह से या हमने लॉन्ग टर्म जो लेंडर्स हैं या सिक्योर डिबेंचर्स हैं हमारे, तो हमने फिक्स्ड एसेट्स अपनी रखी हैं या आ, कोई भी चीज़ हमने सिक्योरिटी के रूप में रखी हुई है, तो ऐसे में जब हम आ, इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स के अंतर होते हैं तो उनके द्वारा भी कई बार हमारे ऊपर जो है प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं कि आप जो है प्रॉफिट का ज़्यादा हिस्सा डिविडेंड में नहीं देंगे, क्योंकि अगर कंपनी यदि ऐसा करती है तो प्रॉफिट्स जो है वो कम हो जाएंगे और उनके जो लेंडर्स हैं उनका इंटरेस्ट जो है कंपनी पे नहीं कर पाएगी या फिर प्रिंसिपल अमाउंट भी वो लौटा नहीं पाएगी, उसके पास प्रॉफिट्स कम हो जाएंगे। तो इस वजह से कॉन्ट्रैक्ट्स जो कॉन्ट्रैक्चुअल बाधाएं होती हैं हमारी, कई बार वो भी हमें प्रभावित करती हैं कि हम डिक्लेयर ज़्यादा ना करें डिविडेंड, कम डिविडेंड दें, क्योंकि इससे उनका अपना हित जो है वो प्रभावित होता है। वो चाहते हैं कि कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन स्ट्रांग रहे, जिससे कि वो उनका समय पर पैसा वापस लौटा पाए। Then stock market reaction also affects the dividend policy of the business as market price of the share and dividend uh, are directly related. तो जो शेयर मार्केट में जो शेयर की वैल्यू होती है वो उसके डिविडेंड से भी प्रभावित होती है। तो जितना ज़्यादा डिविडेंड कोई शेयर पर मिलता है उसकी मार्केट वैल्यू उतनी बढ़ती है और लोग जो है उससे ऐसे शेयर्स को ख़रीदना चाहते हैं, उसकी डिमांड इंक्रीज़ होती है, जिससे उसकी शेयर की वैल्यू बढ़ती है। तो जितना ज़्यादा डिविडेंड कंपनी डिक्लेयर करेगी उतनी ही उस शेयर की वैल्यू जो है स्टॉक मार्केट में इंक्रीज़ होगी। तो इस तरह से कंपनी जो है अपने इन्वेस्टर्स को फ़ायदा पहुंचाने के लिए भी ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर कर सकती है, जिससे कि उसकी शेयर की वैल्यू भी इंक्रीज़ हो और उसको डिविडेंड के रूप में भी इनकम मिले। तो उसके अलावा share holders preference also affects the dividend policy as some investors invest for trading purpose and some invest for regular income, that is dividend. तो जो शेयर होल्डर्स होते हैं कई बार वो दो तरह के जनरली होते हैं, जैसे कि एक शेयर होल्डर्स होते हैं जो कि ट्रेडिंग पर्पस से इन्वेस्ट करते हैं, यानी कि उनको डिविडेंड से कोई लेना देना नहीं होता है, वो सिर्फ इसलिए इन्वेस्ट करते हैं कि वो उससे पैसा कमा सकें। शेयर्स की वैल्यू जब कम होती है तो वो उसको ख़रीद लेते हैं और जब वो महंगे होते हैं तो वो उसको बेच के प्रॉफिट कमाते हैं, मुनाफा कमाते हैं। तो ऐसे में वो उसको शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड करते हैं, ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए नहीं करते हैं और उनका डिविडेंड में कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता। दूसरी तरफ कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जो अपनी इन्वेस्टमेंट है इसी वजह से करते हैं कि उनको एक रेगुलर इनकम मिलती रहे और वो उस पर डिविडेंड की फॉर्म में उसको एक रेगुलर फिक्स इनकम मिलती रहे, जिससे कि वो अपना कई बार उस पर डिपेंड भी होते हैं, उससे अपना गुजारा भी करते हैं। तो उनकी इच्छा होती है कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा डिविडेंड प्राप्त हो और समय पर प्राप्त हो, या फिर एक रेगुलर डिविडेंड उनको मिले जो कि इस वजह से निवेश किया है उन्होंने। तो डिविडेंड जो होता है एक तरह से किसी भी इन्वेस्टर के लिए रिटर्न्स होते हैं। तो हमारे इन्वेस्टर्स किस प्रकार के हैं वो भी हमारे डिविडेंड डिसीजंस को प्रभावित करते हैं। अगर हमारे इन्वेस्टर्स एक रेगुलर डिविडेंड चाहते हैं, फिक्स रेट डिविडेंड चाहते हैं, तो हमें वो डिक्लेयर करना ही होगा। और अगर वो ट्रेडिंग पर्पज़ से ही इन्वेस्ट करते हैं तो उन्हें डिविडेंड से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है या वो ज़्यादा उसकी बॉदर नहीं करते हैं उसके बारे में, तो हम उनको कम डिविडेंड भी दे सकते हैं, क्योंकि उनका मेन फोकस जो होता है शेयर की मार्केट वैल्यू के ऊपर रहता है, जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी उनको हो। तो इस तरह से ये डिविडेंड डिसीजन जो होता है इसमें कई तरह के फैक्टर्स देखे जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड don't forget to.